सिंपल समाचार में आपका स्वागत है। सबसे पहले बात करते हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने चार साल बाद जो है रेपो रेट बढ़ा दिए हैं। रेपो रेट जो है अब 25 बेसिक पॉइंट से बढ़ करके छः दशमलव दो पाँच हो गया है। और यही नहीं, रिजर्व बैंक ने रिवर्स रेपो रेट भी शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी से बढ़ाकर छः फीसदी कर दिया है। आज मैं क्यों हूँ, ऑनिन वहाँ क्यों बैठे हैं, इसका मतलब ये है कि ऑनिन से ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये होता क्या। ऑनिन, ये रिपो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट होता क्या, मतलब आम आदमी को क्यों जानना चाहिए ये?
देखिए बाबा, आप जानते हैं, हम मनोरंजन भारती को बाबा कहते हैं, क्योंकि एक टाइम पे इनका दाढ़ी होता था, शायद विनोद दुआ जी ने आपका नाम बाबा रखा था। तो बाबा, बैंक हम, हमें कौन लोन देता है? बैंक देता है। हम कहाँ पे जाके डिपॉजिट अपना रखते हैं? बैंक में रखते हैं। बैंकों के पास जब पैसा ज़्यादा होता है या कम होता है, वो कहाँ जाएंगे? वो जाते हैं आरबीआई के पास, मतलब और भी जगह जाते हैं लेकिन आरबीआई के पास जाते हैं। आरबीआई से जब वो कुछ देर के लिए, छोटे समय के लिए, कुछ समय के लिए लोन लेते हैं, तो उन वो अपने जो बॉन्ड होते हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड, जिसको हम पेपर कहते हैं एक्चुअली, पेपर, उसको आरबीआई के पास रखते हैं, उसके अगेंस्ट उनको लोन मिलता है।
मतलब वो अपने कागज गिरवी रख के लोन लेते हैं।
हाँ, एक तरीके से आप कह सकते हैं। तो इसको कहा जाता है रीपर्चेज रेट, यानी कि आरबीआई से आप अगर वापस उसको परचेज करना चाहेंगे, रीपर्चेज, उसका शॉर्ट फॉर्म हुआ रेपो।
रेपो, हाँ।
उसी तरीके से बैंकों के पास डिपॉजिट ज्यादा हो गया, लोन नहीं है, ज्यादा पैसा है, लोन उतना दिया नहीं है, तो वो पैसा पे कुछ तो वो अर्न करना चाहेंगे, तो वो पैसा जाकर वो आरबीआई के पास रखते हैं, वो रिवर्स रेपो रेट हो गया, है ना। तो ये repo rate, reverse repo rate,
तो वो बैंक जो पैसा रखते हैं आरबीआई के पास, तो उस, उनको उस पर ब्याज मिलता है।
ब्याज मिलता है, मिलता है उसमें, यानी कि। लेकिन इसका इसका महत्व क्या है? महत्व ये है कि आरबीआई सीधा जाके किसी बैंक को नहीं कहती है कि आप इंटरेस्ट रेट बढ़ाइए। आरबीआई क्या करती है, बैंकों के पास जितना पैसा है उसको सोख लेने के लिए, उस सिस्टम से पैसे को निकालने के लिए रिवर्स रेपो और रेपो रेट बढ़ा देती है। इसका मतलब बैंक के पास अगर पैसा है तो वो चाहेगी अच्छा इस पैसे पे मुझे 25 बेसिस पॉइंट यानी कि 0.25 परसेंट, एक परसेंट का एक चौथाई मिलने वाला है, चलिए लोन लेने के जगह जाके बैंक में रख देते हैं, आरबीआई के पास रख देते हैं, उस पर पैसा आएगा, तो वो पैसा निकल जाता है।
रख देते हैं
साथ में अगर बैंक का काम क्या होता है, बैंक का काम होता है लोन देना, लोन देना, उसी से बैंक को पैसे मिलते हैं, है ना।
लोन, हाँ, लोन देना।
बैंक अगर अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए लोन लेना चाहे तो उसको थोड़ा ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा, तो बैंक को दो बार सोचना पड़ता है, अच्छा चलिए क्या लोन आरबीआई से पैसा लेने का मतलब बनता है?
करना पड़ेगा।
क्या उतने लोग हैं? जैसे कि आपके पास भी फोन आता होगा कि आपके आपने कार लोन ले रखा है, उसके अगेंस्ट आपको पर्सनल लोन मिलने वाला है।
हम्म हम्म लोन ले लोन लिया। मिलेगा। जी हाँ जी हाँ।
मेरे पास आता है तो मैं पूछता हूँ कि ये फ्री है या नहीं, वो बोलते नहीं फ्री नहीं है।
हाँ। नहीं है नहीं है हाँ।
तो कोई भी फ्री लोन नहीं देता, आरबीआई भी फ्री लोन नहीं देती है। इसीलिए जब बैंक एक तरीके से हम कहते हैं जितना पैसा सिस्टम में है उसको लिक्विडिटी कहा जाता है कि कितना पैसा लोन दे जा सकता है, कितना पैसा का कारोबार हो सकता है।
हम्म।
क्योंकि फिक्स्ड डिपॉजिट में आप रख देते हैं कोई पैसा या इन्वेस्ट कर देते हैं, बड़ा लोन देर के लिए लोन दे देते हैं 20 साल के लिए, वो लिक्विड नहीं रहा है ना, वो एक तरीके से इलिक्विड हो गया, वो तरल नहीं है, तुरंत आप पैसा नहीं निकाल सकते।
हाँ वो पैसा लग
हमारे में लिए भी होता है, इसलिए हम रखते हैं कि भैया सेविंग्स में कुछ पैसा होना चाहिए, फिक्स्ड डिपॉजिट में मत रखो या इन्वेस्ट मत कर दो क्योंकि पैसा, तो इसको हम लिक्विडिटी यानी कि तरल पैसा कहते हैं।
ज़रूर होना चाहिए हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
और इसको कम करना चाहती है आरबीआई, ये असली बात है कि लिक्विडिटी को कम करेंगे तो लोन कम दिया जाएगा और लोन का रेट बढ़ जाएगा।
हम्म।
तो रेट जब लोन का जो ब्याज दर है वो बढ़ेगा तो आप भी दो बार सोचेंगे ना कि भैया ये जैसे आप जाते हैं कोई TV खराब हो गया, TV लेना है, तो वहां पे क्या कहते हैं कि आप इसको ईएमआई में कन्वर्ट कर दीजिए।
हम्म। इन्वर्ट कर लीजिए जी हाँ।
आप बोले ईएमआई में कन्वर्ट करेंगे तो क्या इंटरेस्ट देना? नहीं नहीं, इंटरेस्ट आपको वापस मिल जाएगा क्रेडिट कार्ड पे। ये बोल तो होता रहता है।
हम्म हम्म।
खैर आप तो क्रेडिट कार्ड से डरते हैं तो आपको नहीं मिलता ये चॉइस, <laughs> लेकिन ये आपने आपने भी देखा होगा कि कोई भी चीज लेंगे तो उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर दीजिए, इतना कर देंगे, ये लोन मिल जाएगा, वो सिस्टम से थोड़ा सा हट जाएगा, निकल जाएगा।
डरते हैं।
आपको दो बार सोचना पड़ेगा कि अच्छा मैं ईएमआई में कन्वर्ट करूंगा तो ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, चलो छोड़ो यार इसको खरीदना नहीं है।
हाँ। छोड़ो कर नहीं नहीं।
या कार लोन क्या अभी लूं या घर का लोन अभी नहीं लेना चाहिए, जब कम होगा तब ले।
तब लेना हाँ हाँ बहुत लोग सोचते हैं।
हाँ? हाँ, ऐसा लोग सोचते हैं, जिनका फ्लोटिंग है उनका बढ़ जाता है, ईएमआई का नंबर बढ़ जाता है, तो इससे वो लोग सो किश्त नंबर बढ़ जाते हैं, तो इससे लोग दो बार सोचते हैं।
हाँ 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 फ्लोटिंग लेकिन और इन सबसे बड़ी बात यह है कि चार साल बाद उन्होंने रिजर्व बैंक ने ऐसा किया है।
हम्म
तो मेरा सबसे पहला सवाल है कि क्यों किया है? और मेरा दूसरा सवाल यह है कि राजनीतिक रूप से मेरा सवाल है कि जब सरकार अब इलेक्शन मोड में जा रही है तो हमारे इंटरेस्ट रेट क्यों बढ़ने चाहिए?
हम्म ये इंटरेस्टिंग बात है, जो आपके राजनीतिक मोड है, आप भी अच्छी तरह से इसको समझते हैं, तो उसको हम ब्रेक के बाद लेंगे। लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं कि सरकार आरबीआई ने ये क्यों किया है।
अच्छा ठीक।
क्योंकि आरबीआई को लगता है कि महंगाई बढ़ने वाली, सीधी बात है। इसलिए आज के सिंपल समाचार को हमने कहा है कि सावधान, आगे महंगाई है, जैसे रोड पर था आगे खाई है, है ना।
हम्म हम्म।
आरबीआई कह रही है महंगाई दर बढ़ने वाली है। इसके कई कारण हैं। सबसे बड़ा कारण है, आप जानते हैं, कच्चे तेल के भाव बढ़ रहे हैं और वो किस कहां जाएंगे कोई नहीं बता पा रहा है कि क्या ये सौ डॉलर पार कर जाएगा।
चल बढ़ रहे हैं हाँ।
सौ डॉलर पार करेगा तो हमारे लिए मुश्किल होगी हमारा, और कच्चे तेल का भाव अगर बढ़ेगा तो पूरे देश में महंगाई का उसका इम्पैक्ट होता है।
लेकिन अनिल, जो सरकार ने बफर बनाया है, जब तेल के दाम घटे तो हमें तो दिए नहीं कोई भी, तो सरकार के पास बहुत सारा बफर हो गया है, तो क्या उसका यूज करेगी इस इलेक्शन ईयर में?
हाँ। हम्म हम्म। तो मैं बोल रहा हूँ कि सरकार अगर वो बफर यूज करेगी तो वो खर्चा है, किसी और चीज पे खर्चा काटना पड़ेगा, उस पर हम वापस आएंगे। मैं कह रहा हूँ कि महंगाई जिस तरीके से बढ़ने के आसार है, एचआरए कंपोनेंट बढ़ाया जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट का, वो भी आरबीआई ने कहा है।
हम्म,
साथ में मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो किसानों को दिया जाता है, अभी जैसे गन्ने पे अनाउंस किया है, ये सब खर्चा है और ये सब जैसे खर्चा हुआ, अगर किसान को ज्यादा मिलेगा तो दुकान में तो उसका दाम बढ़ेगा ना, तो इसका मतलब मैं और आप उसका ज्यादा पैसा देंगे, किसान को मिलना चाहिए लेकिन उसका हम ज्यादा पैसा देंगे।
हाँ, अनाउंस किया, हाँ। हाँ बढ़ेगा।
तो अगर हम उसका ज्यादा पैसा देंगे तो महंगाई बढ़ने का ये डर जरूर रहेगा। और धीरे धीरे पूरे दुनिया में महंगाई दर थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है। जो इनपुट कॉस्ट होता है, चाहे वो स्टील हो, सीमेंट हो, जो भी हो, इसके दाम धीरे धीरे बाबा बढ़ रहे हैं। तो इसी के लिए जब आरबीआई इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है, इसलिए बढ़ाता है ताकि आप लोन लेकर खर्चा ना करें। अच्छा। आपके पास पैसा हो, हो तो खर्चा कीजिए, उस पर हम आएंगे कि किस तरीके से लोन के चलते या सेविंग्स कम होकर खर्चा बढ़ा है और इसी से देश का विकास दर थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है अभी, लेकिन वो लोन और सेविंग्स काट कर खर्चे से हुआ है। एक ब्रेक लेते हैं, उसके बाद आएंगे और इसमें बात भी करेंगे कि 2019 के लिए इसका महत्व क्या है।
तो हम चर्चा कर रहे हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो ब्याज दर बढ़ाई है, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट बढ़ाई है उस पर, और हमारे साथ ओनिन है। ओनिन, ये जो ब्याज दर जो, जो बढ़ा है इसकी चर्चा हम कर रहे हैं, तो क्या जो जीडीपी बढ़ा है उसके पीछे कारण क्या है? क्या उसमें इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट आया है या कैसे हुआ है?
हाँ, वही, क्योंकि तो यही आरबीआई का भी यही कहना है कि देखिए जीडीपी का जो लास्ट आप जानते हैं पिछले क्वार्टर में बढ़ा है जीडीपी, हाँ बेस बहुत कम था फिर भी बढ़ा है। तो ये निवेश से नहीं बढ़ा है, ये बढ़ा है मेरे और आप जैसे लोगों ने जो खर्चा किया, उपभोग किया, जो कंजम्पशन जिसको बोलते हैं, उससे बढ़ा है। अब इंटरेस्टिंग चीज ये है कि बा, बाबा आप देखिए कि 2013-14 में अगर कोई पच्चीस हजार रुपये उसकी इनकम थी, तो मैं एवरेज ले रहा हूं कि एवरेज हाउस होल्ड सेविंग्स क्या हुआ है जीडीपी, पच्चीस हजार रुपये इनकम थी तो 20% उसका वो सेव करता था, यानी कि पांच हजार रुपये वो सेव करता था।
ठीक है, ठीक
2018 में आके, 16-17 में आके वो क्या हो गया है कि वो चार हजार रुपए सेव कर रहा है, यानी कि एक हजार रुपए वो एक्स्ट्रा खर्चा कर रहा है या ना।
जी हाँ,
तो ये एक्स्ट्रा एक हजार रुपए जो वो खर्चा कर रहा है, सेविंग्स कम कर रहा है, तो वो फ्यूचर के लिए प्रॉब्लम है, देश के फ्यूचर के लिए प्रॉब्लम है।
हम्म,
हाँ अभी जरूर खर्चा कर रहा है, उससे विकास दर बढ़ रहा है, लेकिन सेविंग जरूरत होता है निवेश के लिए, क्योंकि वही सेविंग जो बैंक में जाएगा, हमारा सेविंग बैंक में, वही पैसा जाकर निवेश होता है, इन्वेस्ट होता है।
वो इन्वेस्टमेंट है।
सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट एक ही चीज होती है। तो अगर उसी तरीके से आप देखें तो सरकार आरबीआई एक तरीके से इंटरेस्ट रेट बढ़ाकर सिर्फ होम लोन बढ़ेंगे ये नहीं, जो पैसा आप डिपॉजिट में रखते हैं उसका भी रेट बढ़ेगा।
बढ़ेगा, ठीक है।
आरबीआई चाहती है कि सेविंग्स बढ़े।
हम्म बढ़े हाँ।
साथ में एक और इंटरेस्टिंग चीज है कि अगर आप देखें कि पर्सनल लोन, पर्सनल लोन जो है 2013-14, 2014 में, मार्च 2014 में टोटल जो नॉन फूड क्रेडिट कहते हैं, मतलब जो एग्रीकल्चर सेक्टर को छोड़ के जितना लोन दिया जा रहा है उसका लगभग 18% पर्सनल लोन पर्सनल लोन होता था 18%, वो बढ़कर अब 25% हो गया है।
ठीक है ठीक है।
यानी कि आप देख सकते हैं कि पर्सनल लोन, हाँ उसमें हाउसिंग लोन भी होता है, पर्सनल लोन के अंदर हाउस लोन भी होता है, लेकिन आप जानते हैं हाउस क्या ज्यादा बिक रहा है, कौन ले रहा है, आप कितने लोगों को जानते हो जाके हाउस लोन ले रहे हैं।
लोन हॉस्पिटल नहीं नहीं।
तो एक तरीके से पर्सनल लोन ड्रिवन ये रिकवरी है, पर्सनल लोन लेकर लोग लोन ले रहे हैं और खर्चा कर रहे हैं।
और उसका खर्चा। और मेरा एक सवाल अंत में ये अनिल ये भी है कि आखिर जब आरबीआई कह रहा है कि महंगाई दर बढ़ेगी तो सरकार इस वक्त ये क्यों कर रही है जब उनको चुनाव में जाना है? ये क्या ये जोखिम है और या या मजबूरी है?
यही कारण एक तरीके से आपका, आप कह सकते हैं कि सरकार आरबीआई और सरकार अलग अलग है, लेकिन वो बाद में बात, हाँ वो डिबेट की बात है।
हम्म। वो डि, वो डिबेट की बात है।
लेकिन यही कारण है, शायद सब सरकारें जानती है कि सबसे बड़ी चीज इलेक्शन से पहले लोगों के दिमाग में क्या होता है, महंगाई।
महंगाई।
चीजों के दाम बढ़ गए तो सबसे पहले वही लोगों को समझ आता है कि भाई दाम बढ़ गया है।
हम्म।
दाम को कम रखना सबसे ज्यादा है, महंगाई को बचा के रखना सबसे ज्यादा जरूरी है। और उसके चलते अगर थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट बढ़ जाए, क्योंकि लोन लेने वाले कितने होते हैं, अगर किसान है तो उनका लोन माफ हो जाएगा, कम दर पे दिया जाएगा।
हम्म बहुत। जी।
महंगाई सबसे ज्यादा लोगों को अफेक्ट करता है। और आरबीआई के आज के रिलीज में ये भी है कि जो हाउस होल्ड एक्सपेक्टेशन बोलते हैं कि पर जो परिवारें हैं उनसे सर्वे करती है आरबीआई, वो क्या सोचते हैं कि आगे एक साल में कितना महंगाई दर बढ़ेगा। लोग कहते हैं कि महंगाई दर डेढ़ परसेंट बढ़ जाएगा, यानी कि अभी अगर साढ़े चार पांच प्रतिशत है तो एक साल में साढ़े छह। तो लोगों को डर है कि महंगाई, ये सोचकर ही शायद इंटरेस्ट रेट बढ़ाया गया है ताकि महंगाई को काबू में लाया जा सके। खैर इंटरेस्ट रेट बढ़ने से महंगाई काबू में आता है या नहीं आता है वो अलग डिबेट की बात है। आज तो हम चर्चा कर रहे हैं कि आरबीआई ने किया क्या है। हमारा समय शायद समय समाप्ति की घोषणा शायद हमारे डायरेक्टर साहब ने कर दिया है। तो
निश्चित रूप से और एक ये एक जुआ भी हो सकता है चुनाव को देखते हुए।
हाँ, लेकिन आरबीआई नहीं मानेगी कि हमने ऐसा कुछ किया है। लेकिन आप कह सकते हैं कि दुनिया भर में इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है और यूएस में अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो पैसा सारा निकल जाएगा। ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट जो जो एफआईआई पोर्टफोलियो कैपिटल हम मार्केट में कहते हैं वो डेट मार्केट से बहुत सारा निकल गया है। शायद मुझे जितना पता है पिछले सात साल में सबसे ज़्यादा ये निकला है पैसा, तो उसको भी रोकने के लिए आरबीआई को थोड़ा सा ये करना पड़ेगा। तो शायद आरबीआई के लिए यही एक ही उपाय था आज। आज का सिंपल समाचार यही था।